देशित में सबसे बड़ा सवाल आपके हैं सवाल कि क्या आप राश्डगान गाते हैं क्या आप भारत माता की जै बोलते हैं और क्या आप अपनी देश भ्गती का टेस्ट देने के लिए तैयार हैं देश भक्ती का टेस्ट बिलकुल साई सुना दर असल यूपी सरकार ने सभी मदर्सों को 15 अगस पर राश्रुगान और फिर भारत माता की जै का नारा लगाने के लिए कहदी आदेश दे दिये बल्किए यानि भारत माता की जै पर महा भारत तय है कश्मीर से कन्या कुमारी तक हिंदुस्तान अपने 72 वे स्वतंचुता दिवस के जश्न की तयारियां कर रहा है राश्रुगान भी गाय जाएगा और भारत माता की जै के नारे भी लगे लिए मगर यूपी में माता की जै पर महा भारत के आसार नजर आ रही है यूपी सरकार और शिया वक्फ बोर्ड ने राश्रुगान पर विशेश निर्देश जारी किये है 15 अगर्ज को यूपी के सभी मदर्सों में तिरंगा फैराय जाएगा मदर्सों में राश्रुगान गाये और भारत माता की जै के नारे लगाये अल्प संक्या कल्यान मंत्री लक्ष्मी नरायन चौधरी ने निर्देश जारी किये है यूपी सरकार का कहना है बिना भारत माता की जै के राश्रुगान अधूरा है शिया वक्फ बोर्ड ने तिरंग्य और राश्रुगान की विडियोग्रफी कराने को कहा है पंदरा अगस्त को जंडर रोहन का जो कारिकरम होगा उसमें राश्रुगान के बाद भारत माता की जै का नारा जरूर लगाये जाएगा और जो इंस्टिट इसको फालो नहीं करेगा हम उसके खिलाफ कारवाई करेगा योगी सरकार और शिया वक्फ बोर्ड के आदेश के बाद मदर्सो और मौलाना उमें हल्चल शुरू हो गई है अब तक कई मौकों पर ऐसे आदेश मिले हैं तिरंगा पहराने और राश्रुगान में मदर्सो को कोई परेशानी नहीं है लेकिन भारत माता की जय को लेकर मौलाना इसे इसलाम के खिलाफ बताते है सवाल ये है कि मदर्सो को भारत माता की जय से परहेश क्यों है शिया वक्फ बोर्ड और योगी सरकार के निर्देश से मदर्से परेशान क्यों है क्या योगी सरकार मदर्सों का देश भक्ती टेस्ट ले रही है? सवाल यह है कि देश भक्ती को लेकर ऐसे निर्देश क्यूं जारी करने पड़ते हैं? और आजादी का जश्र मनानी के लिए जो बुन्यादी चीजे तैक की गई है, उस पर किसी को एतरास क्यूं है? आखिर सबसे पहले हम हिंदुस्तानी हैं ब्यूरर रपोर्ट जी मीडिया